वर्तमान में आप हर एक व्यक्ति के घरों में LED बल्ब को देख सकते हो यह बल्ब बिजली को तो बचाते ही हैं साथ ही हमारी आँखों को भी अफेक्टेड नहीं करते हैं दोस्तो आज किस वीडियो को आप अन्त तक जरूर देखें तो कि आज हम आपको बताएंगे कि फेक्टर में LED बल्ब को कैसे बनाए जाता हैं और इसी के साथ यारों आप हमारे चेनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लें सिंपली LED बल्ब को बनाने के लिए सबसर पहले PCB ड्राइवर यानि प्रिंटेट सर्कीट बोर्ड को तियार किया जाता है जो AC करेंट को DC में बदलता है यानि High Voltage से Low Voltage करेंट में बदलता है जिससे LED बल्ब चल पाता है यह एक प्रकार से Power Supply के रूप में काम करता है अब इन ड्राइवर को बल्ब की बोडी में रखा जाता है जो पहले से ही तयार होती है इसके बाद इस PCB ड्राइवर को एक Aluminium की Heat Sink से ढख दिया जाता है इस प्रोसेस के बाद एक अलग मशीन में LED का सर्कीट बोड तेहर किया जाता है जिस पर LED को SMT यानि सरपेस मांटेंड टेकनिक द्वारा चूड़ा जाता है अब इन LED को एक Robotic Machine Heat Sink पर Fix कर देती है अब एक Robotic Machine इस Bulb की बोड़ी को उल्टा करके एक Convair Belt पर रखती है जहाँ पर कुछ कर्मचारी इन Bulb की वायर को सीधा करते हैं जिन पर Auto Machine से द्वारा Holder को Fix कर दिया जाता है और इनके Extra Wire को काट कर बचे हुए वायर को Soldering Machine द्वारा चिपका दिया जाता है अब इन पर Diffuser यानि उपर एक Plastic के काज को लगा जाता है इस फुल प्रोसेस के बाद Company की Labeling की जाती है इस प्रोसेस के बाद इनने Card Box में पेक करके Shipping के लिए भेज दिया जाता है तो दोस्तों देखा आपने इस प्रकास से फेक्टर में LED बल्प को बनाए जाता है केसी लगे वीडियो कमेंट करके जुरूर बताना और वीडियो पसंद आई तो प्लीज लाइक कर देना